नमस्ते, कृतिका किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं पारंपरिक रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि मेरी दादी नानी के टाइम से ये बनती चली आ रही है रेसिपी। मैंने सोचा आपके साथ क्यों ना शेयर की जाए। दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक कटोरी लोबिया की दाल ली है, जिसे मैंने भिगो दिया था रात भर पानी में। आप चाहें तो लोबिया साबुत भी ले सकते हैं, अगर आपको दाल नहीं मिलती है। अच्छे से ये फूल चुकी है। अब इसका हम पानी निकाल देते हैं और दो तीन बार पानी से इसे धो लेंगे ताकि जो इसकी हल्की सी स्मेल होगी वो निकल जाएगी। अब इधर मैंने लिया है मिक्सर जार, जिसके अंदर मैं ये लोबिया की दाल डाल देती हूँ और इसका महीन पेस्ट बना लेंगे। पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। दोस्तों, आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पेस्ट बना लिया है। बिल्कुल बारीक बना लेना है। आप अगर सिलबट्टे पे बना रहे हैं तो बिल्कुल एकदम बारीक बना लें पेस्ट, बहुत जल्दी पिस जाती है, बहुत ही सॉफ्ट होती है दाल। अब इस पेस्ट को हम अलग निकाल लेते हैं। मैंने यहाँ पर पेस्ट को एक प्लेट में निकाल लिया है। मैं थोड़ी ही आपको बता रही हूँ, आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहें तो आप उस हिसाब से इसका अंदर मसाले डालें। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मैंने यहाँ पर ली है लाल मिर्च कुटी हुई और ये लिया है मैंने धनिया पाउडर। मैं सभी मसाले एक एक चम्मच ले रही हूँ, एक एक छोटी चम्मच नमक लिया है स्वाद अनुसार। दोस्तों, थोड़ा सा लेंगे जीरा, जीरे को भी हम डालेंगे। आप पिसी हुई धनिया की जगह पर साबुत धनिया भी ले सकते हैं, उसे क्रश करके डाल लें। और थोड़ी सी डालेंगे हींग, एक चुटकी। अब सभी मसालों को अच्छे से हम इस दाल के अंदर मिला देते हैं। दाल का टेक्सचर आप देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल इस तरीके से महीन होना चाहिए और पीसते वक्त बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल ना करें दोस्तों। अब हम मसाले अच्छे से मिला लिए हैं दाल के अंदर। अब हम बड़ियाँ बनानी शुरू करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया एक गिलास। दोस्तों, आज मैं ये बड़ी बनाऊंगी पॉलीथीन की सहायता से। मैंने यहाँ पर दूध वाली एक पॉलीथीन ली है, जिसकी ये किनारी नुक वाले साइड से मैं इसे हल्का सा कट कर लूँगी। ज़्यादा बड़ा कट भी नहीं करना है और ना ज़्यादा छोटा। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसका कट कर लेंगे। और फिर ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप बड़ी छोटी किस तरह की बड़ियाँ बनानी पसंद करेंगे। जैसे भी आप खानी पसंद करते हो बड़ियाँ, आप उस हिसाब से इसमें कट कर लें। दोस्तों, मेरी नानी और दादी पहले हाथों से बनाती थीं, फिर उसके बाद में उन लोगों ने ये एक नया आइडिया निकाला, इस तरीके से पॉलीथीन में बनाने लगी। मुझे बड़ा अच्छा लगा उनका ये आइडिया।
मैं भी इसी तरीके से अब बनाती हूँ। पॉलीथीन में मैंने ये सारा पेस्ट रख लिया है दाल वाला और इसे अच्छे से इस तरीके से घुमा लेंगे और हल्के हल्के हाथों से हम बड़ियाँ बनानी शुरू करेंगे। आ, मैंने दोस्तों एक प्लेट ले ली है जिसके अंदर मैं ये बड़ी बना रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी प्लास्टिक के ऊपर बना सकते हैं या कोई भी कॉटन की साड़ी या दुपट्टा ऐसा ले लें, उसके ऊपर बना लें और बढ़िया आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हल्के हाथ से दबाते हुए हम बना लेंगे गोल गोल बढ़िया। छोटी बड़ी आप साइज़ देख लें, उस हिसाब से बना लें और बहुत ही आसानी से ये निकल जाती हैं। जब ये हल्की सूख जाएँ तो इन्हें छुटा लें और दूसरी साइड से भी सुखा लें। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब गर्मी का सीज़न है तो इस तरह की चीज़ें बहुत जल्दी सूख जाती हैं तो बनाने में आसानी रहती है। आप बनाकर स्टोर कर सकते हैं साल भर। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैंने एक कटोरी दाल ली थी जिससे मैं, मैंने ये बड़ी प्लेट पूरी भर ली है और अभी भी पेस्ट बच रहा है। दूसरी प्लेट में भी मैं इसी तरीके से बना लेती हूँ। देखिए दोस्तों मैंने दूसरी प्लेट में भी बना लिया है। एक प्लेट ये रही भर के और ये आधी प्लेट ये भर गई है। काफ़ी सारी बड़ियाँ बन गई हैं। लीजिए दोस्तों, मैंने बड़ियों को सुखा लिया है। एक दिन की धूप में ही हमारी सारी बड़ियाँ सूख चुकी हैं, बिल्कुल अच्छी, एकदम सूख गई हैं अंदर तक। काफ़ी तेज़ धूप थी, अच्छे से सूख गई हैं। आप चाहें तो दो दिन भी धूप में सुखा सकते हैं। अब दोस्तों, मैं आपको इसकी सब्ज़ी बना के अगली वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी। आप ज़रूर देखिएगा मेरा नेक्स्ट वीडियो भी। और दोस्तों, आपको मेरी है बड़ी की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.